आप लोग राम मंदिर की बात करते हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjun kharge प्रधानमंत्री को रावण शब्द की उपमा देते हैं।
बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, बहुत ही अनफॉर्चुनेट है। उनके पास शब्दों का काल है मुझे लगता है, अथवा नीयत में कहीं ना कहीं खोट है।
आप
और स्वस्थ लोकतांत्रिक व्यवस्था में इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि किसी भी राजनेता को किसी भी दूसरे राजनेता के संबंध में गाली गलौज के शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। आलोचना के लिए बहुत सारे शब्द हैं और मैं समझता हूं इन लोगों के पास शब्दों का काल है। और प्रधानमंत्री व्यक्ति ही नहीं, प्रधानमंत्री संस्था होता है, और जो संस्था है उस, उसके प्रतिष्ठा की, उसके, उसका, उसका सम्मान करना ये सबकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है, करना चाहिए। आलोचना के और तरीके होते हैं, उनकी नीतियों की आलोचना करिए, उनके कार्यक्रमों की आलोचना करिए। क्या आप शब्दों का प्रयोग करेंगे, गाली देंगे? भारत देश कभी माफ नहीं करेगा ऐसे लोगों को।
आज मैं एक रिपोर्ट देख रहा था, उसमें प्रधानमंत्री को तकरीबन 2006 से लेकर अब तक बयासी दफ़ा आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया गया है।
बहुत गालियां दी है, इसीलिए लगातार प्रधानमंत्री बढ़ते हुए जा रहे हैं। देश की जनता उन्हें माफ नहीं करेगी जो लोग ऐसे अपशब्दों का प्रयोग करते हैं।
लेकिन कांग्रेस पार्टी ने भी एक वीडियो जारी किया है, उसमें नरेंद्र मोदी के पुराने बयानों को लेकर उन्होंने दिखाया कि किस प्रकार से ये लोग भी हमला करते हैं कांग्रेस पार्टी के नेताओं
नहीं नहीं,
इस स्मार्टफोन के युग में भी ये फोटो स्टूडियो बना के साल में 30 लाख कमा रहे हैं। आपको भी ये कमाना है, उनसे सीखना है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
इस तरीके से नहीं कहा होगा कि कुछ कह दिया हो उन, उनके लिए, मैं नहीं मानता ऐसा। मोदी जी अपशब्दों का प्रयोग नहीं करते।
पर। कांग्रेस पार्टी की तरफ से सर ये कहना है कि आरएसएस या बीजेपी नफरत फैला रही है, राहुल गांधी बार बार कह रहे हैं कि वो नफरत फैला रहे हैं, हम प्रेम फैलाते हैं।
अरे कहने दो आप नफरत, नफरत तो वो लोग फैला रहे हैं, तुष्टिकरण की राजनीति वो लोग कर रहे हैं। हम लोग तुष्टिकरण की राजनीति नहीं करते, इंसाफ की राजनीति करते हैं, इंसानियत की राजनीति करते हैं। न्याय सभी को, तुष्टिकरण किसी का नहीं, यह है हमारी नीति। Justice to all, appeasement of none.
और दिल्ली में भी क्योंकि आप कैंपेन कर रहे थे लोकल बॉडीज़ को लेके, गुजरात भी आए, आम आदमी पार्टी को गुजरात में कैसा फैक्टर देख रहे हैं?
वो तो केवल अपनी उपस्थिति दर्ज कराने की कोशिश कर रही है आम आदमी पार्टी। आम आदमी पार्टी यहाँ चुनाव नहीं लड़ रही है, अपनी उपस्थिति दर्ज कराने की वो कोशिश कर रही है।
कोई ट्रायंगुलर फाइट जैसी स्थिति नहीं दिख रही है?
मैंने कुछ नहीं जी, प्रश्न ही नहीं पता।
आखिर में एक सवाल, गुजरात विधानसभा चुनाव के जो नतीजे आएंगे, 2024 का जो लोकसभा चुनाव होगा, इन दोनों में कोई कनेक्शन देख रहे हैं आप?
मैंने कनेक्शन वगैरह देखने की कोई जरूरत नहीं है। 2024 के चुनाव में हम 2019 के चुनाव से अधिक सीटों पर विजय प्राप्त करेंगे।
इस बार कितनी सीटें की उम्मीद कर रहे हैं विधानसभा चुनाव में गुजरात में आप लोग?
दो तिहाई से अधिक, अब कितना जाएगा कह नहीं सकते।
चलिए बहुत।
तो Rajnath Singh कह रहे हैं कि पीओके हमारा है और हमारा ही रहेगा। इससे इसे लेकर संसद में प्रस्ताव भी पास किया गया, इसमें कोई दो मत या दो राय नहीं होनी चाहिए। रक्षा मंत्री Rajnath Singh ने IndiaTV से EXCLUSIVE इंटरव्यू दी। उन्होंने POK, कश्मीर, आतंकवाद और गोधरा पर खुलकर अपनी बात रखी। Rajnath Singh ने प्रधानमंत्री मोदी की रावण से तुलना करने पर कहा कि कांग्रेस ने एक संस्था का अपमान किया है और देश की जनता उन्हें माफ नहीं करेगी। जब जब प्रधानमंत्री को गाली दी जाती है उनको करारा जवाब मिलता है।
इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं भारत सरकार के रक्षा मंत्री और बीजेपी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राजनाथ सिंह। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है IndiaTV के इस मंच पे।
धन्यवाद।
सबसे पहला सवाल, क्योंकि आप रक्षा मंत्री हैं तो उस संदर्भ में जानना चाहेंगे, रैली वगैरह में आप जहां जाते हैं पीओ को लेकर बहुत ज़्यादा चर्चा होती है, खासतौर पर उस बयान के बाद।
नहीं नहीं, एक बार मैंने केवल POK के बारे में जो प्रस्ताव है भारत का संसद का सर्वसम्मत प्रस्ताव, उसकी चर्चा की थी।
फौज भी ये कह रही है कि हम लोग तो पूरी तरीके से तैयार हैं, सरकार के बस आदेश का इंतजार।
खैर, हम, हमारी फौज के शौर्य और पराक्रम पर संदेह करने का कोई कारण नहीं है, वो तो है ही।
POK आएगा अपने पास, POK आएगा अपने पास।
भाई हमारे संसद का प्रस्ताव है,
अभी पिछले दिनों ये
अब केवल देश को याद रखना चाहिए उसको, बस इतनी बात है।
अभी पिछले दिनों ये दिखा कि बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट आई कि तालिबानी आतंकी भी POK में प्रवेश कर चुके हैं और जाहिर तौर पर वहाँ से फिर कश्मीर के इस हिस्से में, अपने हिस्से में वो डिस्टर्ब करने की कोशिश करेंगे। ये बात चिंता का सबब है।
देखिए, आतंकवादियों के हौसले पस्त हैं और आप जाकर jammu kashmir में भी पता लगा लीजिए, आतंकवादियों की संख्या बहुत ही तेजी के साथ घटी है। आज बामुश्किल यहाँ पर कम से कम 400-500 आतंकवादी केवल कश्मीर में रहा करते थे, आज उनकी संख्या घटकर 70, 75, 80 के नीचे रह गई है। इसमें लोकल जो है आतंकवादियों की संख्या भी बहुत कम है।
PAKISTAN में जो डिस्टर्बेंस दिख रहा है, अस्थिरता दिख रही है, उसका असर भारत पे कैसे देखते हैं आप?
मैंने वह पड़ोसी देश है, दुर्भाग्यपूर्ण। हम तो चाहते हैं कि हमारे पड़ोसी जो भी राष्ट्र हैं उनकी सेहत ठीक ठाक रहे, हमारी, हमारी तो कामना ये रहती है। लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है PAKISTAN की कि PAKISTAN बिल्कुल बर्बाद होता जा रहा है, आर्थिक दृष्टि से भी और हर दृष्टि से भी देखा जाए तो।
वहाँ नए आर्मी चीफ आए हुए हैं, इस बात को लेके आपको लगता है कि आतंकवाद को लेके खासतौर पे आईएसआई के रोल के लिए कोई स्थिति वहाँ पे बदलाव होने जा रही है?
अब देखिए नए आर्मी चीफ आए हुए हैं, आगे क्या करते हैं। लेकिन मैं समझता हूं PAKISTAN का मूल चरित्र बदलेगा नहीं,
उम्मीद कैसी? हम लोग तैयार हैं किसी प्रकार से चुनौती।
लेकिन हमारा, हम, हमारी कामना यह है कि उनका मूल चरित्र बदले और आतंकवादी गतिविधियों को जो उनके यहां से प्रश्रय मिलता है वो बंद होना चाहिए। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं, नहीं तो कभी न कभी वह समय आएगा कि वो बंद करना ही पड़ेगा उनको।
एक दूसरी सीमा लद्दाख, उसको लेकर फौज के चीफ का पिछले दिनों बयान आया कि कोई भी स्थिति बदली नहीं है, इस बात को लेकर अपोजिशन के लोग बहुत ज़्यादा हमलावर हैं।
मैंने अपोजिशन को रहने दीजिए, दुर्भाग्यपूर्ण है कि हमारे देश की सेना के शौर्य और पराक्रम पर वो सवालिया निशान लगा रहे हैं। और जिस तरीके से भारत, भारत और चाइना के बीच जो स्टैंड ऑफ रहा है, उसमें हमारी सेना ने अपने शौर्य और पराक्रम का परिचय दिया है, उसकी जितनी भी सराहना की जाए वह कम है।
उसमें ये कहना है कि जो डिप्लॉयमेंट चाइनीज़ की तरफ से जो डिप्लॉयमेंट है उसमें कोई बदलाव नहीं हुआ, जबकि इतने राउंड की बातचीत हो चुकी है। चीन के रुख में कोई परिवर्तन नजर नहीं आ रहा है।
नहीं नहीं नहीं, बहुत बहुत बदलाव हुआ है, शायद उनको जानकारी नहीं होगी। जानकारी करने के बाद ही उनको बोलना चाहिए, वैसे नहीं बोलना चाहिए। और मैं अपनी कंसल्टेटिव कमेटी के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को मैं इसको ब्रीफ करा भी चुका हूँ।
पिछले दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पे चुनावी दौरे पे थे। आतंकवाद को लेकर उन्होंने ये कहा कि किस प्रकार से आतंकवाद से वो लड़ते थे और तब की कांग्रेस की जो केंद्र में सरकार थी वो उस लड़ाई को कमज़ोर करती थी, उन्हें टारगेट करती थी। आतंकवाद एक बड़ा मसला है इस बार विधानसभा चुनाव में।
इस स्मार्टफोन के युग में भी ये फोटो स्टूडियो बना के साल में 30 लाख कमा रहे हैं। आपको भी ये कमाना है, उनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
मैं यहाँ आतंकवाद अब कोई बड़ा मुद्दा नहीं रहेगा। आतंकवाद लगभग मैं समझता हूँ कि अब समाप्ति की ओर जा रहा है और आतंकवाद समाप्त होकर रहेगा, आप स्वस्थ रहिए।
एक बात को लेकर और बहुत चर्चा हो रही है रेडिकलाइजेशन को लेके, और उसमें अपोजिशन का ये आरोप है कि ये ध्रुवीकरण करने की कोशिश के तहत इस बात की भी चर्चा की जा रही है।
कोई नहीं, नहीं, रेडिकलाइजेशन समाप्त होना चाहिए साहब। अपोजिशन के आरोप की बात क्या करते हैं, वो तो ये भी कहते हैं कि समान नागरिक संहिता क्यों लागू कर रहे हैं, इससे एक, एक समाज का दूसरे समाज के प्रति यह नफरत पैदा करने की कोशिश हो रही है। आरोप तो उनका यह है, जबकि सच्चाई है कि हमारे भारत के संविधान निर्माताओं ने संविधान के नीति निदेशक सिद्धांत जो हैं, डायरेक्टिव जो प्रिंसिपल्स हैं, उसमें इसका उल्लेख किया, चर्चा किया है कि करना है हमको, वही कर रहे हैं, समान नागरिक संहिता लागू कर रहे हैं। और यह आज से नहीं, उन्नीस सौ इक्यावन, नाइनटीन फिफ्टी वन से जब जनसंघ के रूप में हम लोग काम कर रहे थे, उस समय से हमारे घोषणा पत्र में यह रहा है कि समान नागरिक संहिता लागू करेंगे जब भी हमको स्पष्ट बहुमत मिल जाएगा। ये छुप कर अथवा चोरी से अथवा सिर नीचे करके इस काम को नहीं कर रहे हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।